शिवी ने खोले सपना के इतने सारे राज। सपना ने अपनी सास ससुर को धोखा दिया था इस कारण से। नमस्कार दोस्तों, मैं मधुलिका आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम है Madhulika up rbl। तो दोस्तों, आज की मैं वीडियो में आपसे कुछ जरूरी बात करने वाली हूँ। आपसे मैं ये बताऊंगी इस वीडियो में आखिर उस दिन क्या हुआ था, किस वजह से सपना को सपना को सूरज ने मारा था और किस वजह से सपना अपना ससुराल छोड़ी है, क्योंकि शिवी ने बहुत बड़ा खुलासा किया है और शिवी ने सपना की सारी सच्चाई ला दी है और सपना ने भी शिवी के कुछ राज खोले हैं। तो इन सभी टॉपिक पे आज मैं बात करने वाली हूँ। बस आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें, जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, शिवी और सपना के बीच में इस समय कुछ भी अच्छा नहीं है, सारी चीजें खराब हो चुकी हैं। क्योंकि पहले तो शिवी वीडियो बनाती है सपना के लिए, सपना के अगेंस्ट, मगर वो सपना का नाम नहीं लेती हैं। फिर दोस्तों, सपना के भाई रॉकी जो हैं एडिटिंग कर रहे थे तो उनके हाथ एक रिकॉर्डिंग लगी जिसमें सपना से शिवी के ससुर बार-बार माफी मांग रहे हैं और उनको गिल्टी फील हो रहा है कि मुझे माफ कर दो, मेरे बेटे की गलती है, मेरे बेटे की गलती है। मगर शिवी, शिवी के ससुर बार-बार उनसे कह रहे हैं, अपनी कसम भी दिए, मगर सपना ने उनसे कह दिया, अंकल ना तो मैं आपके घर आऊंगी और ना ही मुझे आपसे कोई मतलब है। फिर दोस्तों उसके बाद वो वीडियो सपना ने अपने भाई से डिलीट करवाई। उसके बाद दोस्तों शिवी का दो दिन बाद वीडियो आता है, शिवी ने सारा सच बताया कि सपना एक ऐसी लड़की है, यानी एक औरत ऐसी है, इसको सिर्फ और सिर्फ अपना फायदा दिखता है, जहां पे इसको अपना फायदा नहीं दिखता है वहां से मूव कर लेती है, वहां से ये निकल लेती है, वहां से दोस्ती तोड़ देती है। तो दोस्तों शिवी का कहना है सपना ने ही अपने सास ससुर के ऊपर उल्टा सीधे किए हैं, उनको परेशान करते थे, क्योंकि सपना का पूरा झुकाव अपने मायके पक्ष वालों की तरफ था, जिसकी वजह से सपना ने अपना ससुराल छोड़ दिया।
और जो रही बात सास की, कि सास ऐसा बोलती, सास वैसा बोलती, तो दोस्तों शिवी का कहना है सपना तो खुद ज्यादा बोलती थी, आप उनकी वीडियो में देखने से नहीं पता चलता है क्या कि कौन इतना तेज है, बल्कि उनकी सासू माँ बहुत सीधी थी, वो सारा दिन काम करती थी। सपना थोड़ा सा भी उन लोगों का मान सम्मान नहीं करती थी, उनको गंदा गंदा बोलती थी और उनको जवाब देती थी तुरंत। तो दोस्तों ये तो बात हो गई कि वो अपना क्यों छोड़ी है, तो ये उनका फैमिली मैटर है किस वजह से। और दोस्तों फिर उसके बाद शिवी का कहना है क्या अंशु भी गलत है जिसको अपनी बेटी मानती थी। मान लो एक बेटी गलत हो सकती है मगर एक माँ कभी गलत नहीं हो सकती, तो फिर अंशु से बात करना क्यों छोड़ा। दूसरी पॉइंट ये हो गई। तीसरा पॉइंट ये शिवी का था, क्या मैं भी गलत हूँ, मैं एक दोस्त हूँ, एक दोस्त के नाते जब ये बीमार पड़ती थी या कुछ होता था तो मैं और मेरे हस्बैंड एक पैर में खड़े होते थे, इनका इलाज करते थे, इनका सब कुछ करते थे, और आज ये मुझे और मेरे पति को, मेरे घर वालों को बदनाम कर रही। दोस्तों कहते हैं इंसान जो है सुख के पल भूल जाता है मगर दुख के पल कभी नहीं भूलता है, क्योंकि वो उसके आंखों में नाचता है। दुख के पल जो सपोर्ट करता, जो साथ करता है, उसे अपना कहा जाता है। फिर उसके बाद दोस्तों शिवी ने ये भी बताया कि सपना जब अपने शिवपुरी से ग्वालियर आई तो उसका कोई साथ नहीं दिया इस शहर में, सिर्फ मैं और मेरी फैमिली साथ दी। फिर भी सपना और सपना के भाई ने इतना गंदा गंदा बोला। दोस्तों उधर सपना लाइव आके उन्होंने बताया कि गाली आखिर क्यों दी थी, क्या रीजन था। उन्होंने कहा कि शिवी ने एडिटिंग करके मुझे सुनाया है, पब्लिक को सुनाया है, तो सुनो, क्योंकि उसमें ये था कि शायद इनका जन्मदिन कुछ होता है जिसमें, क्योंकि ये बात पहले भी रॉकी ने बताई थी कि जिसमें शिवी और शिवी के हस्बैंड जाते हैं, ये बुलाती हैं, फिर उसके बाद वहाँ केक को कटने में या बुलवा के इनको खाना नहीं खिलाती या ना बोल देती कि मत आओ, जिसकी वजह से उनके हस्बैंड को बुरा लगता है। वो कहते हैं कि मेरा अपमान की हैं, और उसके बाद शिवी से उनका झगड़ा होता है आपस में, और फिर उसके बाद उन्होंने मुझे फोन करके गाली दी और गाली में माँ की, बहन की, सबकी गाली दी। ये सारी बातें वो कहें। और सपना का ये भी कहना कि वो रिकॉर्डिंग हम सोशल मीडिया पे नहीं डाल सकते हैं क्योंकि वो सोशल मीडिया पे गाली गलौज डालना अच्छा नहीं है और मैं नहीं चाहती कि गाली गलौज, क्योंकि वीडियो बच्चे भी देखते कोई भी, और इतनी गंदी माँ की गाली और न जाने किस किस की गाली। तो सपना के पास जब शिवी ने कॉल किया, शिवी से सपना पूछे थी, तू ठीक है, तू सुसाइड करने वाली थी, ये है, वो है, सब चीज़ वो बता रहे हैं। फिर उसके बाद दोनों में बहस होती है। सपना शिवी से कहती है, ना तो मुझे तुझसे कोई मतलब है और ना तेरे ही पति से, भाड़ में जाए तेरे पति, मरे या जिए, मुझे नहीं चाहिए ऐसा रिश्ता। ये सारी बातें फिर उसके बाद दोस्तों, आज अब शिवी मैडम को जब उनकी रिकॉर्डिंग, उनके फैमिली की रिकॉर्डिंग और सच्चाई जब उनके सोशल मीडिया पे आई है तो शिवी को मिर्ची लगी, इसीलिए Shivi back to back video. दोस्तों, आपको क्या लगता है कि शिवी जो बोल रही, जो सारी सच्चाई ला रही, उन्होंने दिखाया कि ये देखिए इनके भाई ने, भाई के खिलाफ वीडियो बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ सपना ने मुझे कहा था तभी, और फीस के बाद इनकी माँ जब बना रही थी, गाली मैं खा रही थी, मैंने इनके पास कॉल करके कहा तो उन्होंने अपनी माँ से वो वीडियो डिलीट करवाई। तो दोस्तों, उधर सपना का आरोप है कि शिवी ने दोस्तों उधर शिवी का कहना है कि सपना जो इतनी भोली बनती हैं, भोले के पीछे कई चेहरे हैं। जिस दिन वो नकाब सबके सामने से उठेगा उस दिन आप लोग जानिए बेचारी बनती है, मगर ये बेचारी नहीं है, ये इतनी गंदी और इतनी घटिया औरत है। इन सब बातों को शिवी ने कहा है। शिवी का कहना है कि सपना सबके सामने बेचारी बनती मगर नहीं, जब एक औरत इतना नीचे गिर जाएगी जो अपने पति की, क्योंकि उसके भाई ने बताया था कि राजीव चौधरी अब नहीं है, जब लोगों के comment जा रहे थे तो उसने कहा जो कोई पत्नी कह रही थी कि वो वीडियो बनाने का मुझे हक था, मेरा राइट था, उसने वीडियो बना लिया, यानी कि उसे सिर्फ और सिर्फ व्यू चाहिए थे, सिर्फ और सिर्फ व्यू के लिए वो ऐसा कर रही थी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या शिवी सही बोल रही? अगर शिवी ये सारे सच्चाई तुम्हारे पास है जो तुम सपना के खिलाफ बोल रही हो, तो तुम में अगर हिम्मत है शिवी तो वीडियो डालो सोशल मीडिया पे, एविडेंस दिखाओ, सबूत दिखाओ, क्योंकि ऐसे बवाल ये हुआ वो हुआ फिर ऐसा किया वो ऐसा किया, मन गढ़न कहानी किसी को मत सुनाओ, सबको हकीकत बताओ, दिखाओ। और दोस्तों सपना के यहाँ अगर शिवी के हस्बैंड गलत ना किए होते तो क्वेश्चन तो यही बनता ना सबका। एक पागल से पागल इंसान होगा, सबका दिमाग यही जाएगा कि अगर शिवी के हस्बैंड गलत ना होते तो उनके ससुर बार बार माफ़ी क्यों मांगते? हाथ जोड़ रहे थे कि बेटा मान जाओ मेरी बात, वो तो ऐसा है, अपने बेटे के ऊपर पर्दा क्यों डाल रहे थे गलतियों में? और फिर शिवी के हस्बैंड ने भी शायद माफ़ी मांगी। और आज शिवी सपना के खिलाफ, अरे तुमको सपना ने कहाँ से कहाँ उठाया, क्योंकि तुमको कोई नहीं जानता सो, सोशल मीडिया पे शिवी नाम की चीज भी कोई है। अगर कोई जाना है किसी के ज़रिए तो सिर्फ़ और सिर्फ़ सपना है जो तुमको उठाई है। तुम बार बार कहती हो कि मुझे पैसों का कोई मतलब नहीं, पैसों का कोई मतलब अगर नहीं है तो सपना की वीडियो से जो आपको अर्निंग होती थी वो पैसा कहाँ गया है, वापस भी मैं इस बात को रिपीट कर रही हूँ। इतना आसान नहीं होता है किसी के करेक्टर पे उंगली उठाना। शिवी जी, आपने तो सब कुछ बताया, मगर जो अभी की बात थी वो बताई नहीं, वो सपना ने। दोस्तों ये कहते हैं किसी को आज के युग में दोस्त नहीं बनाना चाहिए, दोस्त बनाना चाहिए, सीमित बनाना चाहिए, अपने घर तक नहीं घुसाना चाहिए, चाहे वो शिवी हो या फिर चाहे सपना। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक। आप लोगों की क्या राय है comment सेक्शन में आप लोग comment करके जरूर बताइएगा। क्या सपना बोल रही वो सही है या शिवी बोल रही वो सही, किसकी बातों का विश्वास किया जाए? शिवी से बार बार यही क्वेश्चन कर रहे हैं कि ठीक है अगर आप सही हो तो एविडेंस लाओ, सबके सामने प्रूफ दिखाओ, बात क्या है, सच्चाई लाओ। आखिर सबको सब लोग गाली दे रहे हैं आपको, तो सच्चाई लेके आओ ना, दिखाओ सच्चाई क्या है। इस तरह से मल्लाही मत झोंको, ठीक। और सपना ने जो कहा कि शिवी ने आ, शिवी की ऐसी फैमिली है, मैंने ऐसे किया, इनका चैनल वो किया वो किया, तो दोस्तों अगर देखा जाए इसमें तो गलती दोनों की है, सपना की भी है शिवी की भी है। एक तो सपना ने शिवी को इतना खास बनाया और शिवी ने भी सपना को इतना खास बनाया। अगर आप लोग मेरी बातों से सहमत हो तो प्लीज comment करके जरूर बताइएगा और बताइए कौन किसको फायदा करवाए। दोस्ती में दोनों तरफ से गलती हुई है, किसी की तरफ से कम होती तो किसी की तरफ से ज्यादा होती है।
यहाँ जो दूसरों के ऊपर एहसान लादती है, एहसान लादती है शिवी, ये बहुत गलत है। एक तो किसी के साथ करना नहीं चाहिए। अगर आपने किया है तो आपका मतलब क्या हुआ? मेरी फैमिली ने इतना किया। अरे वो तो खुद ही कह रही थी, शिवी ने आज इतना किया, शिवी ने वैसे किया, शिवी ने वैसा किया, वो तो सपना खुद ही कह रही थी। और रही बात, आज तुम बोल रही हो कि सपना की फैमिली ने ऐसे, सपना ने अपनी फैमिली के साथ, तब कहाँ थी जब सपना की फैमिली बोल रही थी कि मेरे साथ गलत हो रहा है, सपना के साथ सारी सब लोग बोल रहे थे कि वो अपनी फैमिली के साथ, मगर साथ तो आपने ही दिया ना। तो अगर सपना गलत है तो आप भी गलत हो। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं करती हूँ the end, और कल मिलती हूँ एक अच्छे से वीडियो में। आप लोग comment सेक्शन में comment करके जरूर बताइएगा।